नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
sarkar aapke dowar का चौथा चरण 30 अगस्त से 15 सितंबर तक। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने जेपीएससी और जेएसएससी की ओर से संचालित नियुक्ति प्रक्रियाओं को जल्द पूरी करने का निर्देश देते हुए अधिकारियों से कहा है कि 30 अगस्त से 15 अगस्त तक आयोजित होने वाले आपकी योजना आपकी sarkar aapke dowar कार्यक्रम की सभी तैयारियां ससमय पूरी कर ले। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार की ओर से संचालित की जा रही कल्याणकारी योजनाओं को पूरी तैयारी के साथ धरातल पर उतारे ताकि राज्य की जनता को उसका लाभ लेने में किसी प्रकार की परेशानी न हो। मुख्यमंत्री ने बुधवार को sarkar aapke dowar कार्यक्रम, Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना, गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना, सावित्रीबाई किशोरी समृद्धि योजना और अबुआ आवास योजना समेत राज्य सरकार की फ्लैगशिप योजनाओं को लेकर वरीय पदाधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की है। सीएम ने कहा है कि राज्य सरकार की कल्याणकारी योजनाओं के क्रियान्वयन में कई बार अड़चन आने की शिकायतें सामने आती रहती है। राज्य भर में 30 अगस्त से 15 सितंबर 2024 तक आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का चौथा चरण लगेगा। इस चरण में राज्य सरकार की अति महत्वाकांक्षी कल्याणकारी योजनाओं का लाभ लोगों को उनके घर तक पहुंचाने का एक बार फिर से काम किया जाएगा। ऐसे में इस कार्यक्रम को लेकर सारी तैयारियां समय पर पूरी कर ले। Jharkhand में ठनका से आठ की मौत, दर्जन भर घायल। राज्य भर में बुधवार को वज्रपात से आठ लोगों की मौत हो गई है। वहीं दर्जन भर लोगों के घायल होने की सूचना है। गढ़वा में दो, हजारीबाग में दो, लातेहार में एक, गिरिडीह में एक और लोहरदगा में एक व्यक्ति की मौत हो गई है। वहीं घायलों का इलाज स्थानीय अस्पतालों में जारी है। बता दें, पलामू के हैदरनगर थाना क्षेत्र के रानी देवा गांव में बुधवार को खेत से काम कर सत्रह वर्षीय वासुदेव सिंह वज्रपात की चपेट में आकर घायल हो गए। वहीं हुसैनाबाद अस्पताल में इलाज के दौरान उनकी मौत भी हो गई है। गढ़वा के डंडई थाना अंतर्गत जरही गांव में बकरी चरा रहे पचास वर्षीय छठू चौधरी की मौत हो गई। वज्रपात की चपेट में आने से मंगलवार देर शाम डंडई थाना क्षेत्र के ही झोतर निवासी 45 वर्षीय अखिलेश यादव की भी वज्रपात से मौत हो गई है। Jharkhand बेहतर छवि के लिए जाना जाएगा राज्यपाल। Jharkhand के बारहवें राज्यपाल के रूप में संतोष गंगवार ने बुधवार को शपथ ली है। Jharkhand हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद ने उन्हें शपथ दिलाई। राज्यपाल ने शपथ ग्रहण के बाद कहा है कि वह राज्य की समृद्धि एवं प्रगति के लिए वचनबद्ध हैं। देश में Jharkhand अपनी एक अलग और बेहतर छवि बनाएगा। उन्होंने शपथ लेने के पूर्व बिरसा मुंडा स्मृति पार्क जाकर धरती आबा की प्रतिमा पर श्रद्धा सुमन अर्पित किया। शपथ के बाद राज्यपाल ने कहा है कि Jharkhand प्रगति के क्षेत्र में नए मापदंड स्थापित करेगा। इसके बाद वे दिल्ली के लिए रवाना हो गए। इधर मुख्यमंत्री Hemant Soren राज्यपाल को बधाई देते हुए कहा है कि संवैधानिक अभिभावक के रूप में राज्य को अपना मार्गदर्शन मिलता रहे, यही कामना है। राज्यपाल को स्पीकर समेत कई नेताओं ने बधाई दी है।
Jharkhand विधानसभा में रोजगार के मुद्दे पर मार्शल आउट पर भी डटा विपक्ष। Jharkhand विधानसभा में बुधवार को रोजगार के मुद्दे पर जमकर हंगामा हुआ। युवाओं के रोजगार, अनुबंध और संविदा कर्मियों के नियमितीकरण पर मुख्यमंत्री के जवाब की मांग को लेकर विपक्ष के विधायक वेल में दोपहर सवा दो बजे धरने पर बैठ गए। हंगामे पर स्पीकर ने सदन की कार्रवाई गुरुवार सुबह ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी, लेकिन विपक्ष के बीस विधायक वेल में बैठे रहे। मुख्यमंत्री Hemant Soren भी शाम में इन्हें मनाने पहुंचे, पर विपक्षी विधायक नहीं माने। बाद में रात करीब 10 बजे मार्शल ने सभी को जबरन बेल से बाहर निकाला। इसके बाद सभी लॉबी में धरने पर बैठ गए। कहा जा रहा है कि ऐसी घटना Jharkhand विधानसभा में पहली बार हुई है। बता दें, मार्शल आउट से पहले विपक्ष के विधायक अपने अपने आधिकारिक एक्स अकाउंट पर सदन के अंदर की तस्वीर और वीडियो भी अपलोड करते रहे और आरोप लगाया है कि सदन में बिजली, पानी, एसी बंद कर दी गई है, शौचालय तक भी बंद कर दिया गया है। सीएम हेमंत ने कहा, विपक्ष चिंता छोड़े, पूरी तरह संतुष्ट कर सदन से विदा करूंगा। मानसून सत्र के चौथे दिन बुधवार को सदन के अंदर और बाहर भाजपा विधायकों ने राज्य सरकार पर जनता के साथ वादा खिलाफी का आरोप लगाया। अल्पसूचित प्रश्न के दौरान चल रहे सवाल जवाब के बीच विपक्ष ने सरकार से पूछा है कि हर साल पाँच लाख युवाओं को रोजगार, सहायक पुलिसकर्मी, पारा मेडिकल कर्मियों आदि का स्थायीकरण का जो वादा किया था उसका क्या हुआ। विपक्ष के भारी हंगामे के बीच मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कमान संभाली। उन्होंने कहा, जब से वे जेल से बाहर आए हैं तभी से विपक्ष को कांटा चुभ रहा है। विपक्ष की बहुत सारी चिंताएं हैं, इसी कारण वे अपनी सीट पर सही तरीके से बैठ नहीं पाते। इनकी कुर्सी में कांटा है, वे झट से खड़े हो जाते हैं। हेमंत ने कहा, उन्होंने विपक्ष का धरना प्रदर्शन भी देखा और उनकी मंशा को भी वे समझते हैं। विपक्ष चिंता नहीं करे, मैं सारे आंकड़े बताऊंगा, पूरी तरह संतुष्ट कर सदन से विदा करूंगा। नौकरी से लेकर उनकी हर इच्छाओं का बिंदुवार जवाब सदन में दूंगा। Jharkhand में जल्द बनाया जाएगा जल संसाधन आयोग। जल संसाधन मंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि राज्य में जल्द ही जल संसाधन आयोग का गठन किया जाएगा। गठन के बाद सरकार सिंचाई क्षमता बढ़ाने के लिए बृहद सिंचाई परियोजना के लिए रोड मैप तैयार करेगी। उन्होंने कहा है कि विभाग में 150 बृहद और मध्यम सिंचाई जलाशय परियोजना पर काम हो रहा है। जरूरत है एक रोड मैप की। प्रस्तावित आयोग यह पता करने का काम करेगी कि जलाशय से खेतों तक पानी कैनाल या पाइपलाइन के जरिए पहुंचाया जाए। आयोग के गठन होने से सुखाड़ की समस्या से निदान किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि इसके लिए स्थानीय समाधान पर भी काम करने की जरूरत है। इससे पहले ध्यान आकर्षण प्रस्ताव के दौरान विधायक प्रदीप यादव ने बारिश नहीं होने से राज्य में सुखाड़ की बनती स्थिति और किसानों की परेशानी का मुद्दा उठाया था। उन्होंने कहा है कि 18 लाख हेक्टेयर भूमि में से अभी भी 1.8 लाख हेक्टेयर भूमि पर ही धान रोपने का काम हुआ है।
अबुआ आवास की मॉनिटरिंग के लिए बनाई जाएगी कमेटी। अबुआ आवास योजना की निगरानी और सही मॉनिटरिंग के लिए ग्रामीण विकास विभाग कमेटी बनाएगा। इसमें उपायुक्त के साथ सत्ता पक्ष और विपक्ष के विधायक भी सदस्य रहेंगे। सदस्य समय समय पर उपायुक्त के साथ बैठक कर योजना की मॉनिटरिंग करेंगे। कांग्रेस विधायक शिल्पी नेहा तिर्की के द्वारा बुधवार को पूछे सवाल पर विभागीय मंत्री इरफान अंसारी ने यह जवाब विधानसभा में दिया है। बता दें, शिल्पी ने अल्पसूचित प्रश्न के दौरान बताया है कि राज्य सरकार ने पाँच हजार करोड़ रुपए आवंटित कर इस योजना की शुरुआत की है, लेकिन योजना का क्रियान्वयन सही नहीं होने के कारण पिछले लक्ष्य में बहुत सारी अनियमितता हुई है। उन्होंने कहा है कि नवंबर 2023 को पंचायत स्तरीय सत्यापन दल का गठन किया गया। इसमें उपायुक्त या बीडीओ द्वारा नामित सरकारी पंचायत समिति के प्रमुख या पंचायत समिति सदस्य, पंचायत सदस्य या वार्ड मुखिया सदस्य होते हैं। सहायक शिक्षकों को 2013 से प्रोन्नति का निर्देश। Jharkhand उच्च न्यायालय ने सरकार को वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में नियुक्त सहायक शिक्षकों को वर्ष 2013 से प्रोन्नति देने का आदेश दिया है। जस्टिस अंबुजनाथ की अदालत ने कमलेश कुमार पाठक समेत अन्य की याचिका पर सुनवाई करते हुए आदेश दिया। प्रार्थियों को ग्रेड दो से ग्रेड चार में प्रोन्नति दी जाएगी। याचिका में कहा गया है कि प्रार्थियों की प्रोन्नति देने में नियमों का उल्लंघन किया गया है। प्रार्थी से जूनियर शिक्षकों को प्रोन्नति दी गई है, लेकिन वरीय रहने के बाद भी उन्हें प्रोन्नति नहीं दी जा रही। प्रार्थियों ने विभाग में प्रोन्नति के लिए कई बार अभ्यावेदन किया, लेकिन विभाग की ओर से कोई कार्रवाई नहीं की गई। बिहार के समय ही उनकी नियुक्ति हुई थी, लेकिन Jharkhand बनने के बाद उनकी वरीयता निर्धारण में गलती की गई। प्रोन्नति नहीं दिए जाने से उनके बाद नौकरी ज्वाइन करने वाले सीनियर हो गए। सुनवाई के बाद अदालत ने सरकार को प्रोन्नति देने का निर्देश दिया है। टी शर्ट घोटाले में सरकार ने कोर्ट से मांगा समय। Jharkhand स्थापना दिवस पर ट्रॉफी और टी शर्ट बंटवारे में गड़बड़ी मामले में सरकार ने जवाब दाखिल करने के लिए समय मांगा है। बुधवार को हाई कोर्ट में सरकार द्वारा बताया गया कि जवाब तैयार हो गया है, लेकिन दाखिल करने को समय दिया जाए। इस पर जस्टिस आर मुखोपाध्याय और जस्टिस पी के श्रीवास्तव की कोर्ट ने अगली सुनवाई की तिथि 27 अगस्त निर्धारित की है। कोर्ट ने विस्तृत जवाब और रिपोर्ट दाखिल करने का आदेश दिया। बता दें, पिछली सुनवाई में हाई कोर्ट ने सरकार को एसीबी की प्रारंभिक जांच रिपोर्ट और महालेखाकार को ऑडिट रिपोर्ट पेश करने को कहा था। इस मामले में पंकज यादव ने जनहित याचिका दायर की है। शिक्षा मंत्री से वार्ता के बाद आंदोलन स्थगित। Jharkhand के बीत रहे शिक्षकों और शिक्षा कर्मियों के शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम के साथ बुधवार को वार्ता हुई। वार्ता में कई मामलों पर सहमति बनने के बाद वित्त रहित शिक्षकों ने अपने आंदोलन को स्थगित कर दिया। वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर राज्य भर के पाँच हजार से ज्यादा शिक्षक कर्मियों ने शिक्षा मंत्री के आवास घेरने के लिए शालीमार बाजार धुरवा में पहुंचे थे। प्रशासन ने उन्हें मंत्री आवास की ओर जाने से रोक दिया। बैनर को तोड़ दिए गए और शिक्षकों से नोकझोंक भी हुई। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय के साथ वार्ता में ठोस परिणाम नहीं निकले जाने पर शाम में शिक्षा मंत्री से वार्ता हुई है।
सांसद निशिकांत दुबे को Jharkhand हाईकोर्ट से राहत। Jharkhand हाईकोर्ट से भाजपा सांसद निशिकांत दुबे को दो मामले में राहत मिली है। अदालत ने एक मामले में उनके खिलाफ पीड़क कार्रवाई पर रोक की अवधि बढ़ा दी है, जबकि दूसरे मामले में पीड़क कार्रवाई नहीं करने का आदेश दिया है। पहले मामले में मोहनपुर में बैल चोरी का आरोप लगाया गया है। निशिकांत दुबे का कहना है कि उन्हें पशु तस्कर को पुलिस के हवाले किया था। पूर्व में अदालत ने निशिकांत दुबे को राहत प्रदान की थी। दूसरा मामला परित्राण मेडिकल ट्रस्ट के मेडिकल कॉलेज खरीदने से संबंधित है। मामले में सुनवाई करते हुए अदालत ने शिकायतकर्ता देवघर परित्राणा मेडिकल ट्रस्ट के सचिव शिवदत्त शर्मा को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। निशिकांत दुबे की ओर से याचिका दाखिल कर संबंधित प्राथमिकी को निरस्त करने का आग्रह किया गया है। सीएम हेमंत से मिले सरजू राय। जमशेदपुर पूर्वी की निर्दलीय विधायक सरजू राय राज्य सरकार के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की घेराबंदी करने का कोई मौका नहीं चूकते। ताजा प्रकरण में उन्होंने एक बार फिर मंत्री के विरुद्ध गंभीर घोटाला और अनियमितता से संबंधित शिकायत की है। बुधवार को उन्होंने इस सिलसिले में मुख्यमंत्री Hemant Soren से मुलाकात कर आरोप लगाए। सरजू राय ने उन्हें स्वास्थ्य विभाग में अनियमितता से संबंधित ज्ञापन सौंपते हुए कहा है कि वे इस मामले की जाँच कराकर कार्रवाई करें। यह बहुत बड़ा घोटाला है। मंत्री बन्ना गुप्ता के दबाव में स्वास्थ्य विभाग के पदाधिकारी सब कुछ कर रहे हैं। देवघर बाबा धाम से जलार्पण कर लौट रहे कांवरियों से भरी बस पलटी, दो घायल। रांची दुमका सड़क पर सरिया थाना क्षेत्र के बराकर पुल के समीप नीमाटांड़ गाँव के पास कांवरियों से भरी एक बस पलट गई। राहत की बात यह रही है कि कोई हताहत नहीं हुआ है। दो चार लोगों को हल्की फुल्की चोट आई है। जानकारी के मुताबिक भागलपुर से रांची जाने वाली विजय बस संख्या दो बी ए छियानवे तिरासी बुधवार की सुबह लगभग तीन बजे बराकर नदी पार कर सरिया प्रखंड के नीमाटांड सीमा क्षेत्र पहुँची। इसी दौरान कुछ यात्रियों ने देखा है कि चालक को नींद आ रही है, लेकिन कुछ दूर तक बस चलने के बाद असंतुलित होकर नीमाटांड गाँव के पास बस पलट गई। जामताड़ा में खेल स्टेडियम बनाए डीसी। डीसी कुमुद सहाय की अध्यक्षता में खेल पर्यटन व अनावध निधि को लेकर बैठक हुई। इस अवसर पर जिला अंतर्गत पर्यटन मद से संचालित योजनाओं की समीक्षा हुई। डीसी ने जिले में खेल को बढ़ावा देने के लिए चिन्हित स्थानों में जल्द से जल्द स्टेडियम बनाने का निर्देश दिया। वहीं अनावध निधि से चलाई जा रही योजनाओं की समीक्षा की। जिले में अधिसूचित पर्यटक स्थलों के विकास के लिए प्रस्ताव विभाग को भेजने, पर्यटन मद में उपलब्ध राशि से कार्यकारी एजेंसी से प्राकलन तैयार कराने को कहा। मौके पर डीडीसी निरंजन कुमार भी मौजूद थे।
हावड़ा मुंबई रेल हादसे के 42 घंटे बाद परिचालन शुरू। चक्रधरपुर रेल मंडल के बड़ा बाम्बो के पास मंगलवार तड़के तीन बजकर तैंतालीस मिनट पर हावड़ा मुंबई मेल हादसे से बयालीस घंटे बाद बुधवार रात नौ बजकर चौबीस मिनट पर मार्ग पर रेल परिचालन बहाल हो गया। इंजीनियरिंग विभाग द्वारा थर्ड लाइन को फिट घोषित किए जाने के बाद हावड़ा मुंबई रेल मार्ग पर ट्रेन परिचालन शुरू हो गया। बता दें, टाटा से चक्रधरपुर के बीच पहले रेल इंजन और फील खाली मालगाड़ी को 10 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलाया गया। इसके बाद हावड़ा मुंबई गीतांजलि एक्सप्रेस को रात नौ बजकर चौबीस मिनट पर 10 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से थर्ड लाइन से पास कराया गया। इसके साथ ही अन्य ट्रेनों को भी थर्ड लाइन से 10 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से परिचालन बहाल करने में रेलवे जुट गया है। धन्यवाद।